नमस्कार जय जोहार मैं हूँ अनुशर्मा और आज मैं बात करूँगा 36 गड़ के सबसे फेवरिट फूड के बारे में ऐसा फूड जो हर 36 गड़िया को पसंद होता है हर 36 गड़िया गर्मी के दिनों में जो सबका फेवरिट होता है वही मेरा भी फेवरिट की शरीर को ठंड़क देने वाला आपके शरीर को इस तप्ती गर्मी में आराम देने वाला और एनरजी देने वाला काफी स्वास्त प्रद हमारा फूड होता है जो 36 गड़ की पहचान है वो है बोरे बासी असल में बोरे और बासी दोनों अलग अलग चीजे होती है बोरे यानि सेम डे का चावल जब उसमें पानी डाल दिया जाए और उसे शाम को खाया जाए वो बोरे होता है और जब रात का चावल रात भर पाने में भीगो के रखा जाया और उसे सुबह खाया जाया तो वो बासी कहलाता है आज ऐसा मौसम आ गया है कि गर्मी की शुरुआत होगी और वही शुरू हम कर चुके हैं तो अब गर्मी के दिन आगा तो उसका संकेत होता है कि अब गर्मी बढ़ रही तो अपना फूड भी आप चेंज करते हैं वैसे ही अब हमारे यहां बोरे और बासी खाने का कि शुरुवात हो जाती है और आज से मैं भी खाने वाला हूं तो मुझे लगा कि आप सबसे शेयर करूं तो मैं आज आपको सबसे पहले दिखाता हूं बोरे यह आज का ही बना हुआ चावल है जिस पर पाने डाल दिया गया है और बोरे खाने के साथ अगर मही हो जाए तो मही मतलब छाच फ्रेश अ च्रिस्प का मज़ा लेना है तो आपको लाई बड़ी विजोरी में बहुत आनन्द आता है और यह है दही मिर्च में दही और मसाले डाल कर सुखा कर बनाया जाता है इससे सुआत करीव में बढ़ जाता है साथ में ये है आम का अरक्का अरक्का इसलिए बोलते हैं कि इस आम के आचार को छिल कर बनाते हैं और इसमें नमक, मिर्च और थोड़ा सा करायक डालते हैं थोड़ा सा सरसो भी डालते हैं और इसका टेस्ट बाकी आचार से बिलकुल अलगाता है और अगर बोरे या बासी खा रहे हैं और चेंज भाजी और अदवरी बरी अगर नहीं है उसके साथ तो फिर तो बोरे और बासी का मज़ा ही नहीं तो यह है चेंज भाजी और अदवरी बरी चेंज भाजी और अदवरी बरी बरी मिंस उड़त के दाल से बनी हुई बड़ी बड़ी और 36 गड़ को भाजीयों के लिए जाना जाता है 36 गड़ में जो साख होता है जो पत्ते होते हैं वो बहुत प्रकार के खाये जाते हैं और यही 36 गड़ी कुजीन की खास बात होती है आप किसी भी समय भोजन करिए चाथी गड़ में उसमें भाजी एक एहम हिस्सा होता है और ये बहुत बड़ा सोर्स होता है आयरन का तो 36 गड़ में आप जब भी कुछ खाएं तो आपको भाजी की मौजूदगी जरूर कुजीन में दिखाई देगी वैसे ही चेंज भाजी और अदोवी बड़ी उसके साथ अगर इस खाने का आनंद बढ़ाना तो आप पापड़ भी ले सकते हैं और लोग लसून मिर्च की चटनी लेते हैं फिलाद हम लोग टमाटर धनिया और मिर्च की चटनी के साथ इसका आनंद लेगे तो ये बनाने के लिए बहुत कुछ आपको एफर्ट नहीं करना होता है बोरे या बासी दोनों के लिए बस घर में चावल चाहिए उसमें पानी चाहिए थोड़ा सा स्वात के हिसाब से नमक थोड़ा दहिया मही यारी चाच और अगर दही हो जाए तो फिर बात अलग है प्याज घर में होता है गोंतली तो आप भी ट्राई करिए चटीज गड़ के इस फेवरिट फूड को जो आपको बड़ा आराम दे ठंडा करने वा मैं तो शुरू करने वाला हूं तो आप सभी सही कहूँगा कि अब मुझे खाने दे आप लोग प्लानिंग करिए और बोरे बासी का अपने कर में जरूर आनद लें